दोस्तों ये है AcneNok Gel. आज के वीडियो में हम जानेंगे AcneNok Gel के बारे में पूरी जानकारी, जैसे AcneNok Gel क्या है, AcneNok Gel में इंग्रेडिएंट क्या क्या है, सारे इंग्रेडिएंट्स कैसे काम करता है, AcneNok Gel कितना इफ़ेक्टिव है और AcneNok Gel लगाने पर हमारे स्किन पर इसका क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मैं सिर्फ AcneNok Gel की जानकारी आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। मेरा उद्देश्य आपको सिर्फ जानकारी देने का है। कोई भी दवा, कोई भी क्रीम इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। So hi guys, welcome back to my channel. This is Aamir and you watching Health Care And Medicines. दोस्तों AcneNok Gel के बारे में जानने के लिए आइए सबसे पहले जानते हैं AcneNok Gel के इंग्रेडिएंट के बारे में। दोस्तों AcneNok Gel में दो तरह के इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया गया है। पहला है क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट और दूसरा है निकोटिनामाइड। आइए सबसे पहले बात करते हैं क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट के बारे में। दोस्तों क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट जो एक एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन है, जिसे एंटीबायोटिक मेडिसिन भी कहा जाता है, जो Acne और पिंपल्स को ठीक करने में काफ़ी असरदार है। क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से होने वाली Acne और पिंपल्स के ग्रोथ को कम करने में बड़ा ही असरदार है। क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट बैक्टीरिया को पनपने से रोकता है और Acne और पिंपल्स को बढ़ने से भी बचाता है। दोस्तों क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट इस्तेमाल करने से ये धीरे-धीरे आपकी स्किन से पिंपल्स और Acne को ख़त्म कर देता है। क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट स्किन को ड्राई रखता है और स्किन से निकलने वाला चिपचिपा पदार्थ, जिसकी वजह से Acne होता है या पिंपल्स होता है, चेहरा ऑयली हो जाता है, उसे भी दूर करने में और कम करने में असरदार है क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट। दोस्तों एक्नेनॉक में नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है निकोटिनामाइड। दोस्तों निकोटिनामाइड जो एक विटामिन बी थ्री है, निकोटिनामाइड जो एक विटामिन बी थ्री है, ये बढ़े हुए पोर्स को कम करता है, स्किन को टोन करता है, स्किन की कमज़ोर सतह को ठीक करता है निकोटिनामाइड। और Acne और पिंपल्स को भी कम करने में काफ़ी असरदार है निकोटिनामाइड। जिनका स्किन काफ़ी ज़्यादा ऑयली रहता है उनका पोर्स हमेशा छिप जाता है, उनका पोर्स, स्किन का पोर्स हमेशा छिप जाता है, जिसकी वजह से पिंपल्स होने का ख़तरा बने रहता है और बहुत ज़्यादा पिंपल्स भी होता रहता है। और इन्हीं पोर्स को कम करने में असरदार है निकोटिनामाइड। दोस्तों निकोटिनामाइड स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये स्किन के बहुत सारे प्रॉब्लम को ठीक करने में काफ़ी असरदार है। दोस्तों निकोटिनामाइड जैसा कि मैंने आपको बताया विटामिन बी थ्री है जो स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा असरदार और फ़ायदेमंद है। विटामिन बी थ्री हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। दोस्तों अगर AcneNok Cream के बारे में जानें तो AcneNok Cream में निकोटिनामाइड और क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट ये दोनों ही इंग्रेडिएंट मिलकर काम करता है और ये दोनों इंग्रेडिएंट मिलकर AcneNok Gel को काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव बनाता है। दोस्तों AcneNok Cream टीनेज में होने वाली Acne और Pimples के लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। ये शुरुआती Acne की कंडीशंस को आसानी से ठीक करने में कारगर साबित हो सकता है। AcneNok Gel हर तरह के मुहासों में इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर मुहासे ज़्यादा है तो AcneNok Gel को ज़्यादा समय के लिए लगाना ज़रूरी हो जाता है। जैसे मान लीजिए आपको काफ़ी ज़्यादा Acne है तो आप इसे दिन भर में दो बार लगा सकते हो, एक बार सुबह और एक बार रात में सोने टाइम। अगर आप सोते वक्त AcneNok Gel इस्तेमाल करते हो तो ये लंबे समय तक आपके स्किन में लगा रहता है, जिसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा असरदार हो सकता है। दोस्तों अगर AcneNok Gel के साइड इफ़ेक्ट के बारे में जानें तो AcneNok Gel लगाने पर किसी किसी का स्किन ड्राई हो जाना, काफ़ी ज़्यादा इचिंग होना, स्किन ड्राई होने की वजह से स्किन में इचिंग होना, स्किन में खुजली जैसी समस्या होना, स्किन का छिल जाना या फिर बर्निंग सेंसेशन जैसी समस्या, मतलब स्किन में जलन जैसी समस्या भी हो सकती है। दोस्तों AcneNok Gel के ये सारे साइड इफ़ेक्ट किसी किसी को हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि आपको ये सारे साइड इफ़ेक्ट हो। कभी-कभी जिनका स्किन काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होता है उनको ऐसी समस्या देखने को मिल सकती है। हम सबका स्किन अलग-अलग तरह का होता है। मेरा स्किन जैसा है ज़रूरी नहीं है कि आपका भी स्किन वैसा हो, इसलिए आप एक बार इसे ज़रा सा लगा कर देख ले, उसके बाद ही इसे इस्तेमाल करें। अगर आपका स्किन सेंसिटिव है तो हो सकता है कि ये सारे साइड इफ़ेक्ट आपको हो। दोस्तों साइड इफ़ेक्ट के अलावा हो सकता है कि आपको कुछ एलर्जिक रिएक्शन भी दिखे, जिसकी वजह से आपको परेशानी हो सकती है। इसलिए आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेकर ही AcneNok Gel का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि आपके स्किन डॉक्टर या आपके डर्मेटोलॉजिस्ट आपकी स्किन कंडीशंस को देखकर ही आपको AcneNok Cream सजेस्ट करेंगे। तो दोस्तों ये तो था AcneNok Cream के बारे में जानकारी। अगर आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।